अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे चिकन हरीस। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे और ये बनाएंगे हम 25 लोगों के लिए। तो चलिए सबसे पहले अब हम गेहूं का रवा लेंगे, यानी कि ब्रोकन व्हीट 500 ग्राम लेंगे ये। माश की दाल 100 ग्राम। और ये है बासमती चावल 100 ग्राम, मसूर की दाल 100 ग्राम, मूंग की दाल 100 ग्राम, चने की दाल 100 ग्राम, तुअर की दाल 100 ग्राम। गेहूं का रवा और ये सभी दालों को अब हम एक साथ में अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में इसको अच्छे से साफ़ धो लेंगे और धो लेने के बाद में अब हम इसमें पानी ऐड करके इसको भीगने के लिए रख देंगे। तो इसको हम भीगने के लिए रखेंगे 4 से 5 घंटों के लिए। तो ये जो सभी दालें हैं और गेहूं का रवा है अच्छे से भीग जाएगा। और जब 4 से 5 घंटे हो जाएंगे तो ये जब दालें अच्छे से भीग जाएंगी तो इसमें का हम पानी फेंक देंगे और इसको पीस कर इसका पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमको इसका पेस्ट बना के रेडी करके रख लेना है। अब ये सभी दालें और गेहूं के रवे का पेस्ट बिल्कुल रेडी है। अब हम एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। 1 लीटर कुकिंग ऑयल ऐड करना है और इसको मीडियम हीट पे गरम करेंगे और 6 से 7 मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज को हम फ्राई करेंगे मीडियम हीट पे। प्याज का बादामी कलर आ जाना, अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है। बिरयानी के लिए जिस तरह से हम प्याज को फ्राई करते हैं बिल्कुल ये भी इसी तरह से हम फ्राई करके निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये जो प्याज है अब अच्छे से फ्राई हो गई। तो अब हम इसको ऑयल से सेपरेट कर लेंगे इस तरह से।
अब ये प्याज बिल्कुल रेडी है तो इसमें कि हम आधी प्याज हरीस में ऐड करेंगे और आधी प्याज गार्निशिंग के लिए रख लेंगे। और अब हम यही तेल में काजू को फ्राई कर लेंगे। तो काजू आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से गार्निशिंग के लिए ये यूज़ करना है तो मर्ज़ी के हिसाब से फ्राई करके रख ले सकते। तो काजू निकालने के बाद में अब हम यही तेल से हरीस बनाएंगे। तेल भी आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से हरीस में कितना ऐड करना है, ज़रूरत के हिसाब से ऐड कर ले सकते। तो काजुओं का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद में हम ये तेल से बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। अब हम लेंगे चिकन। चिकन लेंगे दो किलो और इसके पीसेस बड़े साइज़ के लेंगे। चिकन के पीसेस अगर बड़े करवा लेंगे तो रेशेदार हरीस बनती, तो इसी वजह से हम चिकन के पीसेस को बड़े लेंगे। तो इसको हमने प्रेशर कुकर में ऐड करके रख लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर एक टीस्पून, 200 ग्राम अदरक लहसुन का पेस्ट, दो टीस्पून नमक, लाल मिर्च पाउडर दो टीस्पून, बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना और छः से सात स्लिट की हुई हरी मिर्च। हरा मसाला ऐड करने के बाद में अब हम साबित गरम मसाला ऐड करेंगे। तो साबित गरम मसाले में लेंगे आठ इलायची, दालचीनी के चार टुकड़े, शाहजीरा एक टीस्पून, आठ लौंग, चार तेज़पत्ता, एक टीस्पून काली मिर्च, साबित काली मिर्च ऐड करेंगे और एक टीस्पून साबित कबाब चीनी। गरम मसाला ऐड कर लेंगे। अब साबित गरम मसाला पूरा ऐड कर लेना है और इसके बाद में अब हम इसमें एक कप कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। तो ये वही कुकिंग ऑयल है जो हमने वीडियो की स्टार्टिंग में प्याज को फ्राई करके निकाल लिया था। और ये है दही 250 ग्राम। ये सभी मसाले ऐड करने के बाद में अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में अब हम इसमें एक लीटर पानी ऐड करेंगे और ये बनाएंगे हम प्रेशर कुकर में, यानी कि हम पहले गोश्त को गला लेंगे प्रेशर कुकर में। तो इसके लिए अब हम प्रेशर कुकर लेंगे, प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और इसको हम मीडियम हीट पे पकाएंगे तीस मिनट के लिए। चिकन को अच्छे से गला लेना है, यानी कि चिकन अच्छे से नरम हो जाना जब तक हमको ये गला लेना है। आधे घंटे के बाद में हम फ्लेम ऑफ करेंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे। अब ये चिकन अच्छे से गल गया तो अब हम चिकन को और इसमें का जो चिकन स्टॉक है इन दोनों को भी अब हम सेपरेट कर लेंगे। इस तरह से हम चिकन को एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब हम गोश्त के रेशे कर लेंगे इस तरह से फोक की मदद से। हड्डी और गोश्त को बिल्कुल अलग कर लेना है, सेपरेट कर लेंगे। इसमें की जो भी हड्डियाँ निकलेंगी वो निकाल कर हम फेंक देंगे। तो ये देखिए इस तरह से इसके रेशे बनाकर रख लेंगे हम। चिकन स्टॉक में अब हम श्रेड किया हुआ चिकन ऐड कर लेंगे। दोनों को भी अच्छे से मिला लेंगे अब। तो ये देखिए चिकन के जो रेशे हैं वो अच्छे से बिल्कुल रेडी है। इस तरह से अच्छे से इसके रेशे बनाकर रख लेना है। अब हम एक बड़े साइज़ का भगोना लेंगे और इसमें साढ़े तीन लीटर पानी ऐड करेंगे पीसी हुई दालों को पकाने के लिए। पानी ऐड करने के बाद में अब हम फ्लेम ऑन करेंगे और पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे और जैसे ही ये पानी गर्म होगा अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये पीसी हुई दालें। पीसी हुई दालें गर्म पानी में ऐड करने के बाद में हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। फौरी अच्छे से मिला लेना है ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। और ये पकाएंगे हम 20 मिनट के लिए हाई हीट पे। और पकने के दौरान में हम इस तरह से चम्मच से हिलाते भी जाएंगे। और ये है कबाब चीनी एक टीस्पून, काली मिर्च एक टीस्पून, दो स्टार अनीस। तो ये तीनों को भी हम मिलाकर इसका पाउडर बना के रख लेंगे। इलायची का भी पाउडर बना लेना है तो 20 इलायची लेंगे और इसके छिलके निकाल कर इसके अंदर के जो बीन्स रहते हैं उसको पीस कर हम इसका भी पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए इलायची का पाउडर भी रेडी है और कबाब चीनी, काली मिर्च और स्टार अनीस का जो है पाउडर बनाना था वो हमने बनाकर रेडी करके रख लिया है। तो ये सब चीज़ों को अब हम एक साथ में पीसे हुए पाउडर को ये दालों के अंदर ऐड कर लेंगे। और ये है गुलाब के सूखे हुए पत्ते एक टेबलस्पून, साबुत ज़ीरा एक टेबलस्पून ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। दो मुट्ठी भर तली हुई प्याज ऐड करेंगे अब। गरम मसाला पाउडर दो टेबलस्पून, एक टीस्पून कसूरी मेथी। और ये है हरी मिर्ची का पीसा हुआ पेस्ट, 10 से 12 हरी मिर्ची लेंगे। हरी मिर्ची पीस कर इसमें ऐड कर लेंगे और बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना घी ऐड करेंगे अब 150 ग्राम।
नींबू का निकाला हुआ रस, तीन मीडियम साइज़ के नींबू लेकर इसका रस निकाल के हम इसमें ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। कुकिंग ऑयल भी अभी ऐड कर लेंगे अब हम, दो कप कुकिंग ऑयल। अब हम इसमें रेशा किया हुआ गोश्त ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद में हम ज़रूरत पड़ने पे थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से। मिर्च हो या नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते, ज़रूरत के हिसाब से। दो टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे अब, अच्छे से मिला लेंगे। अब ये पकाएंगे हम 25 से 30 मिनट के लिए हाई हीट पे, और पकने के बाद में ये अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। तो पकने के दौरान में हम इसको अच्छे से चम्मच से हिलाते जाएंगे इस तरह से, ताकि बॉटम वाले हिस्से में दाग ना लगे। इसी वजह से हम कंटिन्यू चम्मच से हिलाते ही जाएंगे। तो ये देखिए 25 से 30 मिनट तक इसको हमने हाई हीट पे पका लिया था। अब ये हरीस रेडी है। तो अब हम इसको बघार देंगे। तो फ्लेम ऑफ कर लेंगे अब हम। अब हम एक पैन में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। तो वही कुकिंग ऑयल है जो हमने प्याज को फ्राई कर लिया था। दो कप कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे और इसमें चार टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेना है। बारीक कटा हुआ मुट्ठी भर कोतमीर और पुदीना ऐड करेंगे। लो हीट पे फ्राई करेंगे हम ये अदरक लहसुन का पेस्ट और बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीना। हल्का सा कलर चेंज हो जाना जब तक हमको ये फ्राई कर लेना है। तो पंद्रह मिनट तक इसको फ्राई कर लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। ये बघार बिल्कुल रेडी है। तो अब हम हरीस के ऊपर से डाल देंगे ये, इस तरह से डाल देना है और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम मुट्ठी भर तली हुई प्याज और थोड़े से तले हुए काजू ऐड करेंगे। फिर से अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए रेशेदार चिकन की हरीस बिल्कुल रेडी है अब सर्व करने के लिए। तो जब भी सर्व करेंगे ये बिल्कुल गर्मा गर्म रहना। चलिए अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। चिकन हरीस की रेसिपी को आप लोग भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। गरम हरीस के ऊपर हम इस तरह से घी ऐड करेंगे। हरीस को गार्निश कर लेंगे हम तली हुई प्याज, काजू और नींबू, बारीक कटा हुआ कोतमीर पुदीने के साथ में। इस तरह से हरीस के ऊपर डालेंगे।
तो ज़रूर ट्राई करके देखिए हरीस की रेसिपी को। रेसिपी अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।